हेलो दोस्तों, मैं हूं जॉन और आज अपन C F B C F B C boiler का लाइटअप प्रोसीजर कैसा होता है इसके बारे में जानेंगे। तो नाम से ही जानते हैं कि सी एफ बी सी, तो ए एफ बी सी और सी एफ बी सी में क्या डिफरेंस होता है। तो ए एफ बी सी जो है वो एटमॉस्फेरिक फ्लूइडाइज बेड कंबशन होता है और C F B C circulating fluidise bed combustion. मतलब ये जो साइक्लोन होता है, यहाँ पे साइक्लोन होता है, तो साइक्लोन क्या करता है, साइक्लोन की वजह से क्या होता है कि जो फाइन्स पार्टिकल है वो सेकंड पास में चले जाते हैं और जो भी पार्टिकल इसमें बर्न नहीं हुए वो हेवी पार्टिकल इसमें लूप स्पिल में जाके यहाँ पे फ्लूइडाइज होते हैं लूप स्पिल ब्लोअर से और इसमें रिसर्कुलेट होते हैं। तो इसलिए बोलते हैं रिसर्कुलेशन और recirculating of fluidise bed combustion. यहाँ पे क्या पार्टिकल क्या होते हैं, रिसर्कुलेट सर्कुलेटिंग होते हैं, इसलिए उसको सर्कुलेटिंग फ्लूइडाइज बेड कंबशन बोलते हैं। ठीक है, तो इसका लाइटअप और ए बी सी का लाइटअप सेम ही होता है, सिर्फ इसमें साइक्लोन है ये और ये लूप सील ब्लोअर है, बस यही एक इसमें डिफरेंस है। तो पिछले बार आपने देखा था कि ए बी सी में लाइटअप अपन ने चारकोल से मैन्युअली कर किया था, उसमें अपन एल डी ओ से भी लाइटअप कर सकते हैं। तो एल डी ओ ही उसमें क्यों यूज किया जाता है, तो क्या है, लाइट डीजल ऑयल जो रहता है, लाइट डीजल ऑयल का प्रॉपर्टीज़ है कि वो 66 डिग्री टेम्परेचर पे बर्न होता है, उसका फ्लैश पॉइंट है 66 डिग्री सेल्सियस। और क्या होता है कि वो उसका विस्कोसिटी कम होने की वजह से उसको गर्म भी नहीं करना पड़ता है, बाकी जो ऑयल होते हैं उसको क्या करना पड़ता है, गर्म करना पड़ता है ज़्यादा विस्कोसिटी होने के वजह से। इसका विस्कोसिटी कम होता है, इसकी वजह से अपने को गर्म भी नहीं करना पड़ता है, हॉट नहीं करना पड़ता है उसको। ठीक है, तो अपन यहाँ से जो C F B C boiler में ज़्यादातर क्या है, एल डी ओ से लाइट अप होता है। तो C F B C boiler में यहाँ पे बेड कॉइल नहीं होते हैं, A F B C boiler में बेड कॉइल होते हैं। ठीक है, तो अपन C F B C boiler का थोड़ा सा वर्किंग जान लेते हैं, उसके बाद अपन लाइट अप की प्रोसीजर जानेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे कोल बंकर रहता है, कोल बंकर से डी सी एफ में से थ्रू ये कोल फीडिंग आता है। A F B C boiler में अंडर फीडिंग भी रहता है, ओवर फीडिंग भी रहता है। C F B C boiler में डायरेक्ट ये ओवर फीडिंग है, नो अंडर फीडिंग, और इसमें बेड कॉइल और बेड सुपरहीटर इसमें नहीं रहता है, डायरेक्टली वॉल सुपरहीटर रहता है, स्प्रिंग वॉल सुपरहीटर। ठीक है, तो यहाँ से कोयला आता है। ठीक है, और एयर जो आती है, एयर कहाँ से आती है, ठीक है, तो प्राइमरी एयर फैन जो है वो एफ डी फैन का काम करता है यहाँ पे। ठीक है, तो पी ए फैन वहाँ पे क्या करता था, कोयले को ढकेलने के लिए यूज करता था, लेकिन यहाँ पे तो कोयला ढकेलना नहीं है, कोयले को अंदर लेके जाने की ज़रूरत नहीं क्योंकि ऑलरेडी ओवर फीडिंग दिया है। तो इसलिए यहाँ पी ए फैन जो है वो एफ डी फैन का काम करता है। तो F D fan, P A fan क्या करेगा, यहाँ से एयर लेके, यहाँ से ए पी एच से एयर हीट होके यहाँ से एयर बॉक्स में दे देगा। जो भी फ्लूडाइजेशन के लिए एयर लग रही है वो पी ए फैन यूज करेगा, ठीक है। और S A fan, S A fan F B C में क्या होता था, जो सेकेंडरी एयर जो भी देते थे वो जो एफ डी फैन से ही लेके अपन सेकेंडरी एयर लेते थे, उसके लिए स्पेशल फैन अपन यूज़ नहीं करते थे। एफ डी फैन के डिस्चार्ज डक्ट से ही गर्म होने के बाद वो एयर जो है वो अपन सेकेंडरी एयर करके यूज करते थे डैम्पर के थ्रू। यहाँ पे स्पेशल फैन दिया है सेकेंडरी एयर फैन, क्योंकि यहाँ पे क्या है सिक्स एम एम का कोल है, उसको जलाने के लिए अपने को कंबशन प्रॉपरली होना चाहिए, इसीलिए यहाँ पे ये एस ए फैन बोलते हैं, ठीक है। सेकेंडरी एयर फैन ये भी ए पी एच के थ्रू गर्म होने के बाद यहाँ से जाएगा, तो इसमें सेकेंडरी एयर भी है, टर्सरी एयर भी है, ठीक है। तो कंबशन में क्या होता है कि कंबशन में बॉटम में पहले ऑक्सीडेशन होता है, उसके बाद रिडक्शन, रिडक्शन जोन होता है, और उसके बाद टर्सरी जोन होता है। उस, उसमें क्या होता है, जब कार्बन, कार्बन डाइऑक्साइड जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट होता है तो क्या होता है, carbon dioxide form, carbon plus O two is equal to C O two form होता है, वो ऑक्सीडेशन जोन में, ठीक है। उसके बाद वही जब हीटेड होता है कार्बन के साथ तो कार्बन मोनोऑक्साइड फॉर्म होता है रिडक्शन जोन में, और उसके बाद वोलेटाइल मैटर और वही कार्बन मोनोऑक्साइड जलते हैं सेकेंडरी और टर्सरी जोन में। तो ये सेकेंडरी एयर और टर्सरी एयर उसी के लिए काम में आता है कि जो भी अपना फाइंस पार्टिकल ऊपर जा रहा है उसको प्रॉपरली बर्न करने के लिए। तो जो अपना C F B C boiler है उसका कंबशन एफिशिएंसी होता है 98% और उसका बॉयलर का एफिशिएंसी भी ज़्यादा है, 85% मोर देन होता है। ए बी सी बॉयलर का 82 तक, 80 से 82 तक होता है और सी एफ बी सी का 85 अबव होता है। तो यही है, और कंबशन एफिशिएंसी भी थोड़ा एफ बी सी की कम होती है। तो इसमें circulation sir, circulating fluidised bed combustion होता है, ठीक है। तो आपको मालूम पड़ गया कि पी एफ एन का काम क्या है, एस एफ एन का काम क्या है, और ये यहाँ पे क्या होता है कि साइक्लोन क्या करता है, साइकिल अपना एक्शन करने के बाद क्या होता है कि यहाँ से फ्लू गैस जाता है और जो हेवी पार्टिकल है वो लूप सील ब्लोअर में होते हैं। यहाँ पे भी बेड मटेरियल होता है। ये क्या होता है, लूप सील ब्लोअर से फ्लूडाइज होते रहता है। तो लूप सील ब्लोअर से फ्लूडाइज होने के बाद वे पार्टिकल क्या आते हैं, इसमें फर्नेस में आते हैं। जो भी हेवी पार्टिकल जलने के बाद इसमें आते हैं। तो इसका जो फ्लूडाइज करने का काम कौन सा है, वो है लूप सील ब्लोअर का। इसको क्या बोलते हैं, जेसील ब्लोअर भी बोलते हैं या वॉलसील ब्लोअर भी बोलते हैं या फिर लूप सील ब्लोअर भी बोलते हैं या फिर सीलिंग ब्लोअर भी बोलते हैं। तो ये अलग-अलग नाम से जाना जाता है। तो आपको पता चल गया कि लूपसील ब्लोअर का काम क्या है, पी ए फैन का काम क्या है और एस ए फैन का काम क्या है। तो ठीक है, यहाँ से ये फ्लू गैस निकल गया। फाइनल सुपर हीटर है, प्राइमरी सुपर हीटर है, इकोनोमाइजर है, ए पी एच है और E S P through I D fan के थ्रू चिमनी से ये बाहर जाएगा। ठीक है, और जो सेकेंडरी सुपर हीटर यहाँ लगाया रहता है जिसमें अटेम्परेटर दोनों साइड में रहता है। ठीक है, आपका जब भी पानी कहाँ से आएगा, जहाँ से ये बी एफ डब्ल्यू हो गया। ठीक है, बी एफ डब्ल्यू से पंप पंप पानी कहाँ देंगे, इकोनोमाइजर में देंगे। इकोनोमाइजर से कहाँ जाएगा, ड्रम में जाएगा। ठीक है, ड्रम से वाटर वॉल में आएगा, ये बॉटम रिंग हेडर में आएगा। फिर से जब उसको गर्म हो जाएगा, गर्म होने के बाद क्या होगा, अपर अपर इस पे जाएगा। तो अपर हेडर में जाने के बाद कहाँ से जाएगा, राइजर से ये ड्रम में ही जाएगा। ड्रम में क्या होता है, सेपरेशन हो जाएगा और यहाँ से फिर ये साइक्लोन में भी वाटर ट्यूब भी होते हैं। वहाँ से गर्म होने के बाद बॉटम में आने के बाद टॉप से ये किसमें जाएगा, प्राइमरी सुपर हीटर में जाएगा। और प्राइमरी सुपर हीटर से ये सेकेंडरी सुपर हीटर बोलते हैं, स्क्रीन सुपर हीटर, तो इसके इनलेट में जाके आउटलेट में निकलेगा। यहाँ से फिर फाइनल सुपर हीटर में जाएगा और यहाँ से फिर main steam line, main steam line हो गया और वहाँ से फिर टरबाइन इनलेट हो गया। तो यहाँ से ये पानी का सर्कुलेशन हो गया। यहाँ से ये प्राइमरी एयर से सीधे एयर बॉक्स में ये एयर का सर्कुलेशन हो गया, ये कोल का सर्कुलेशन हो गया और ये flue gas E S P I D और चिमनी के थ्रू। तो एयर फ्लू और इसका कोल का आपको जहाँ से पाथ कहाँ है ये समझ में आया। और ये साइक्लोन सेपरेटर और लूपसील से ही सी एफ बी सी में डिफरेंस है, ये आपको समझ गया। ठीक है, और यहाँ पे ओवर फीडिंग होते हैं। जब भी लाइट अप करना है तो उसके पहले है ना एयर नोजल कभी भी अच्छे से क्लीन करना चाहिए। एयर नोजल अगर प्रॉपरली आपका एयर से क्लीन है तो उसको क्या है, आपका फ्लूइडाइजेशन प्रॉपर है तो आपका लाइट अप अच्छी तरह से होगा। तो ठीक है, अपन क्या करते हैं कि एल डी ओ से लाइट अप करते हैं। ठीक है, तो एल डी ओ के बारे में जानेंगे। एल डी ओ मतलब लाइट डीजल ऑयल। ये टैंक रहता है, टैंक में क्या है, ऑयल फिल होके रहता है। ठीक है, तो यहाँ से ये पंप रहता है, पंप के थ्रू यहाँ पे आइसोलेशन वाल है, यहाँ से ये, ये गन है। ठीक है, गन में यहाँ पे इग्नाइटर रहता है, जहाँ से स्पार्क, जैसे गाड़ी का स्पार्क प्लग जैसे काम करता है वो इग्नाइटर मतलब जलने का काम करेगा, इसको जलाने का काम करेगा। ठीक है, यहाँ पे ये बर्नर रहेगा और बर्नर में नोज़ल लगे रहेंगे। ठीक है, तो ये इसको जो है बोलते हैं हार्ड गैस जनरेटर है। ये काम क्या करता है, हार्ड गैस जनरेट करने का काम करता है। तो ये, ये प्राइमरी एयर डैम्पर है, यहाँ पे दिया है। एक कंबशन का एयर है और एक डाइल्यूशन के लिए एयर है। यहाँ पे जब भी हीटेड होगा तो क्या होगा, उसको हीट को कंट्रोल करने के लिए टेम्परेचर कंट्रोल, मतलब ये इसका ऑयल का टेम्परेचर जो है वो कंट्रोल करने के लिए डाइल्यूशन एयर यूज करते हैं। और कंबशन मतलब यहाँ पे कंबशन के लिए जो एयर लगती है वो कंबशन एयर। एक बार आपका लाइटअप हो गया तो ये जो ऑयल का गन है वो रिट्रैक्ट पोजीशन मतलब पीछे जाएगा, ठीक है। एक बार टेम्परेचर आ गया तो पीछे जाएगा और फिर क्या करेंगे, ये प्राइमरी एयर अपन यूटिलाइज करेंगे। आपको समझ गया कंबशन इसके लिए हॉट गैस जनरेटर में जो भी कंबशन करना है उसके लिए कंबशन एयर, डाइल्यूशन एयर, यहाँ पे जो टेम्परेचर कंट्रोल करना है उसके लिए डाइल्यूशन एयर है। और प्राइमरी एयर जब भी मतलब आपका ये एक बार हो गया, आपका टेम्परेचर आ गया तीन सौ, साढ़े तीन सौ, चार सौ, उसके बाद ये, ये एयर बंद करके ये प्राइमरी एयर यूज करेंगे, ठीक है, फ्लूडाइजेशन के लिए। ये यहाँ पे दिखाया गया है कि प्राइमरी एयर जो होती है ये यहाँ पे फ्लूडाइज के लिए आती है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका गन हो गया, गन को इग्नाइटर से चालू करेंगे, ये चालू हो जाएगा, ठीक है। और चालू होने से पहले क्या होता है कि पर्जिंग होता है, ठीक है। पर्जिंग में अपन क्या करते हैं, जो भी इंस्ट्रूमेंटेशन एयर है फाइव से सिक्स के जी है, उससे क्या करते हैं, पर्जिंग करते हैं। पर्जिंग करने का काम क्या है कि बॉयलर में जो भी ऑयल फायर बॉयलर है, गैस फायर बॉयलर है, इसमें भी पर्जिंग करते हैं। पर्जिंग में क्या होता है, जो भी कार्बन मोनोऑक्साइड है वो क्या है, जल के फिर बाहर निकल जाता है। तो पर्जिंग एयर जो होती है वो क्या करता है, सीओ को जलाने का लिए काम आएगा। जो भी पार्टिकल्स है, जो बचे हुए पार्टिकल है फर्नेस में, वो भी है, वो निकालने के लिए अपन पर्जिंग करते हैं। उस यहाँ पे आता है एटोमाइजिंग एयर। एटोमाइजिंग एयर का वॉल है, वॉल से ही इसमें चला जाएगा। इसमें क्या होता है, एटोमाइजिंग एयर जो भी ऑयल के पार्टिकल है उसमें फाइंस पार्टिकल में ये डिवाइड करने का काम करता है। जितने फाइंस पार्टिकल डिवाइड हो जाए उस पर क्या होगा कि आपका जो कंबशन है वो प्रॉपरली हो जाएगा। इसलिए ये हॉट गैस जनरेटर का काम ही है कि हॉट गैस जनरेट करने का काम करेगा, ठीक है। इग्नाइटर हो गया, एलडीओ का पर्पज आपको पता चल गया कि ये टैंक में क्या रहता है। एलडीओ पंप जो पंप, पंप ऑयल जो प-, जो लाइट डीजल ऑयल है उसको पंपिंग करने का काम करेगा। तो स्टार्टिंग में आपने पर्जिंग किया, उसके बाद जो भी है आईडी fan, ceiling fan, PA fan और एसए फैन, ये अपने सीक्वेंस में क्या है उसको चालू कर देना है। तो आईडी फैन चालू करने के बाद उसका ड्राफ्ट कितना रखना है, माइनस टेन से माइनस फिफ्टीन। और सील एयर प्रेशर फैन चालू करना है उसके पास, जो सीलिंग का फ़ैन है वो सेकंड सील जो लूप सील ब्लोअर है वो वाला चालू करना है, उसमें उसका प्रेशर रखना है दो हज़ार एम एम डब्ल्यू सी, ठीक है। उसके बाद पी ए फैन चालू करना है, उसका प्रेशर रखना है छः सौ एम एम डब्ल्यू सी। तो इसमें जो, जो फ्लोरेशन के लिए एयर लगते हैं उसमें पी ए, पी ए का फ़ैन यूज करते हैं, तो उसमें कितना M M W C pressure रखता है, six hundred M M W C, ठीक है। जो अपना फ्लूडाइज होता है ए बी सी बॉयलर में, उसमें थ्री हंड्रेड से साढ़े तीन सौ से चार सौ तक अपन उसमें एयर बॉक्स रखते हैं, और इसमें कितना रखते हैं, छः सौ तक, तो इसमें ज़्यादा बेड हाइट रखते हैं, ठीक है।
फिर सेकेंडरी एयर फ़ैन चालू करेंगे, उसमें मिनिमम फ्लूडाइज पे रखेंगे, ठीक है। तो आपका ये फ़ैन का सीक्वेंस एक बार चालू हो गया, मिनिमम फ्लूडाइजेशन पे चालू हो गया, ठीक है। तो आपने ये <clears throat> L D O tank, L D O pump चालू कर दिया, इग्नाइट कर दिया, एटोमाइजेशन एयर दे दिया उसमें, ठीक है, पर्जिंग तो अच्छे तरह से कर दिया, ठीक है। उसके बाद एक बार आपका बर्नर से नोजल लगे रहते, एक बार आपका फ्लेम आ गया तो उसमें क्या है, इसके जो बेड के टेम्परेचर, मेनली अपने को क्या करना है, ऑयल गन जो भी चारकोल से अपन लाइटअप करते हैं या फिर एल डी ओ से लाइटअप करें, मेन अपना एम है कि बेड के टेम्परेचर साढ़े चार सौ से साढ़े चार सौ डिग्री तक लाना है। क्योंकि क्या होता है कि जो कोल का इग्निशन टेम्परेचर होता है वो कितना, साढ़े चार सौ, साढ़े चार सौ तक डिग्री तक कोल जलेगा, तो वो अपने को इग्निशन टेम्परेचर लाना मेन पर्पज़ रहता है। इसलिए अपन स्टार्टअप एल डी ओ से या फिर चारकोल से करते हैं। तो आपका अगर टेम्परेचर यहाँ पे साढ़े तीन सौ
तो ये दोस्तों एल डी ओ बर्नर है, उसमें पंप लगा रहता है और उसको चालू करने के लिए ये पैनल लगाया हुआ। ये बस आपको सिंप्लिसिटी के लिए है, आपको समझने के लिए दिया है। ये गन है, गन के आगे आगे नोज़ल लगे रहते हैं, बर्नर लगे रहते हैं और ये
હવા ઓછી વધુ કરો તો.
બંધ કરી દેવા.
હવા ઓછી વધુ કરો તો.
फ्लेम है जिस जैसे जैसे इंटेंसिटी बढ़ती जाएगी वैसे वैसे अपन क्या करेंगे,
પહેલા વધારો પછી ઘટાડો.
બંધ બંધ અરે બર્નર બંધ કરી દે એમ કહું.
बेड को गर्म होते जाएगा। और जैसे ही नाइन्टी परसेंट
થોડીક વધારો.
બંધ કરી દેવાનું છે એટલે હવા બર્નર જ બંધ કરી દેવું.
अपनी इंटेंसिटी आएगी डी सी एस पे तो अपने को पता चल
પછી આ ગોઠવી દઈએ.
ઊભા તો રહો.
जाएगा, तो अपन क्या रिट्राइव कर देंगे बर्नर को, तो ये पीछे के पोजीशन में आ जाएगी।
હા, કરી લે.
इंटरलॉक लगा रहता है,
હજી વધારો.
ઉભા રહેજો.
सोलेनॉइड वाल्व लगा रहता है उसमें। तो इस तरह से ये एल डी ओ की फ्लेम है।
વચ્ચેથી ફ્લેમ વધી ગઈ, પકડી લે.
ये फ्लेम अपन बेड टेम्परेचर 300 से फोर हंड्रेड आने के लिए करते हैं।
ઓછી કરો.
ये बहुत सिंपल है। तो इस तरह से
साढ़े तीन सौ या चार सौ डिग्री आ गया समझो बेड का। तो उसके बाद क्या करेंगे अपन, ये कोल बंकर से या गेट दिया है, D C F, D C F चालू कर देंगे, बीच बीच में थोड़ा थोड़ा डी सी एफ चालू करते जाएंगे। तो उससे क्या होगा कि बेड टेम्परेचर थोड़े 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 राइजिंग ट्रेंड में आएगा, ठीक है। तो एक बार आपका टेम्परेचर साढ़े चार सौ से बढ़ने लगेगा, ठीक है, बढ़ने लगेगा, फिर 809 डिग्री आ जाएगा, तो आपका स्टेबलाइज हो जाएगा, ठीक है। ये आपका फ्लेम इंटेंसिटी जब भी स्टेबलाइज हो जाएगी तो आप क्या करेंगे, ये जो इग्नाइटर है, गन है, पी रिट्रैक्ट पोजीशन में आ जाएगा। तो रिट्रैक्ट पोजीशन में आने के बाद क्या होता है, इसमें ऑटो में होते ही सोलेनॉइड वाल्व से ऑपरेट होता है। आपका एक बार फ्लेम आ गया तो ये पीछे हो जाएगा, ठीक है। तो आपका जैसे जैसे बेड टेम्परेचर बढ़ेगा 800-900 डिग्री, वैसे ही आपका प्रेशर बढ़ने लगेगा, ठीक है। तो प्रेशर बढ़ने, बढ़ने के बाद क्या होगा कि आपका drum vent, super heater vent जो भी है वो क्या करेंगे आप, क्लोज करेंगे, ठीक है। क्लोज करने के बाद आपका फिर से प्रेशर बढ़ते जाएगा। एक बार 25 केजी के अबव और टेम्परेचर साढ़े तीन सौ डिग्री आने के बाद आप मेन स्टीम लाइन चार्ज कर सकते हैं। तो वो बाईपास से चार्ज करना है। बाईपास से चार्ज क्यों करते हैं? एम एस एस बाईपास का लाइन जो होता है वो छोटा होता है और चार्जिंग का मेन पर्पज़ क्या होता है कि अपने को कंडेंसेट रिमूव करना होता है। तो मेन स्टीम लाइन के ड्रेन जो होते हैं वो ओपन होते हैं, तो वहाँ से क्या है, अपन लाइन चार्ज करने के बाद ड्रेन से कंडेंसेट रिमूव होता है और फिर लाइन अपनी हीटअप हो जाती है। तो मेन अपना लाइन चार्जिंग का मतलब मतलब टेम्परेचर को बढ़ाना है। एक बार आपका टेम्परेचर डिजायर्ड पे आ गया, जैसे 89 और फाइव पाँच सौ पंद्रह डिग्री टेम्परेचर आ गया, तो आप टरबाइन को लाइन में ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, ये जो बॉयलर है आपका Boiler light up हो गया, आपका चालू हो गया। और ये मेन चीज़ इसमें आपको ये ध्यान में रखना है कि जब भी आपका लाइट अप करना है तो आपको सभी डिपार्टमेंट से क्लियरेंस लेना है, परमिट क्लोज करना है, सभी कंट्रोल वाल के ट्रायल लेना है, स्टॉक चेक करना है, डैम्पर के स्टॉक चेक करना है, सभी ऑक्सिलरी के ट्रायल लेना है, डीरेटर लेवल प्रॉपर लेना है, ड्रम ले, ड्रम लेवल प्रॉपर लेना है 40 से 50 के जी। क्या होता है जब जब आपका बॉयलर चलने रखता है, एक बार टेम्परेचर आ गया तो उसमें क्या होता है, स्वेलिंग होने के कारण ड्रम लेवल बढ़ता है। तो इसलिए अपन ड्रम लेवल 40 से 45 लेंगे तो आपका प्रॉपरली मैनेज हो जाएगा और आईबीडी सीपीडी देते रहिए और सीटी सीटी टैंक लेवल भी आपका नॉर्मल होना चाहिए, ठीक है। तो आपको ये आराम से पता चल गया है। और जब आप नॉर्मली आपका टेम्परेचर 800 से 900 डिग्री आ गया, उसके बाद क्या करना है कि ये सील एयर ब्लोअर है उसका प्रेशर कितना रखेंगे, 4000 एम एम डब्ल्यू सी, ठीक है। उसका प्रेशर 4000 एम एम डब्ल्यू सी रखेंगे। और इसमें दिया है कि ये क्या है, बेड मटेरियल रहता है। तो जब भी आपको बेड ड्रेन करना है तो यहाँ पे एक वॉल दी रहती है, ठीक है। यहाँ से क्या करेंगे अपन, बेड मटेरियल को ड्रेन करेंगे। तो ये बेड एस कूलर रहता है, इसको कूल करने के लिए पीए की एयर यूज करते हैं। यही एयर जो रहती है वो पीए की एयर यूज करके ये गर्म हो जाती है, उसके बाद ईएसपी के थ्रू ये आउटलेट में हो जाती है, ठीक है। तो ये जो बेड मटेरियल कूल होने के बाद फिर ऐश हैंडलिंग में भेजा जाता है। यहाँ पे भी लूप सील ब्लोअर रहता है, यहाँ पे बेड मटेरियल रहता है, ये भी फुलाइज होते रहता है। तो इसका भी जब बेड हाइट बढ़ेंगी तो इसको भी अपन ड्रेन करते हैं। और स्क्रू फीडर रहता है, स्क्रू फीडर से ये भी ऐश हैंडलिंग में जाता है। एपीएच का भी, इकोनोमाइजर एपीएच का भी ऐश हैंडलिंग रहता है, ये भी ऐश हैंडलिंग तो साइलो में जाता है। ईएसपी का भी नीचे ऐश हैंडलिंग होता है, वो भी साइलो में जाता है। और यहाँ से जो फ्लू गैस है वहाँ पे चिमनी के थ्रू जाता है। तो ठीक है, यहाँ पे अपन एस पी एम मेंटेन करते हैं। तो एस पी एम मेंटेन करने के लिए 50 मिलीग्राम पर या मिलीग्राम पर न्यूटन मीटर क्यूब में रहता है। तो वो मेंटेन करने के लिए आप ई एस पी का मिलीएम्स बढ़ाएंगे, जितना ज़्यादा डस्ट कंट्रोल हो जाएगा उतना आपका सस्पेंडेड पार्टिकल मैटर कम हो जाएगा, ठीक है। और सॉक्स अगर अपने को मेंटेन करना है तो उसमें अपन लाइमस्टोन डालते हैं, ठीक है। तो इस तरह से बहुत सिंपल है सी एफ बी सी का लाइटअप। मेन इसमें एल डी ओ से लाइटअप होता है, यही एक डिफरेंस है, ठीक है। तो आपको साइक्लोन का पर्पज पता चल गया, P A fan, S A fan और लूप सील ब्लोअर का पर्पज पता चल गया। तो लाइटअप बहुत इजी है, ए, एक बार आपको अगर समझ में आया तो आप आराम से कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। थैंक यू दोस्तों। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ गया होगा तो कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करिए। मेरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू दोस्तों।